Hello students, welcome back to my YouTube channel Geography Guru. In this episode we are going to discuss about class 9th SST Social Science worksheet number 76. आज की इस Worksheet में हमारा चैप्टर रहेगा Geography का second chapter physical features of India. इस चैप्टर से रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस हम लास्ट टू Worksheet में भी डिस्कस कर चुके हैं। आज की इस Worksheet में भी हम वेरी शॉर्ट, शॉर्ट और लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन है वो डिस्कस करने वाले हैं। Let's begin. As it is visible on your screen. This is our worksheet number 76, subject SST Social Science, in which Geography chapter number 2 Physical Features of India इस चैप्टर को हम रिवाइज करने वाले हैं। Date 23rd of Jan 2021. Let's move to the question answers. हमारा जो फर्स्ट क्वेश्चन रहेगा what is Doab, इससे रिलेटेड एक क्वेश्चन हमारी प्रीवियस जो Worksheet थी उसमें भी था। हमें बताना what is Doab यानी दोआब होता क्या है। Here do means two and aab means water. It means the land between the two rivers is called doab. यानी दोआब है वो दो शब्दों से मिलकर बना है। दो का मतलब होता है दो मतलब दो यानी कि टू, और आब का मतलब होता है वाटर यानी कि जल। यानी कि जो दो नदियां होती है उसके बीच का जो पार्ट होता है उसे बोलते हैं दोआब। यानी कि यहाँ से रिवर है और इस साइड से भी रिवर है, इसके बीच का ये जो पार्ट है उसको कहेंगे दोआब। जैसे पंजाब है, Punjab is the land of five rivers, तो वहां पे पांच आब हैं। Now let's move to the second question. Second question दिया गया, which continent was not a part of Gondwana land. कौन सा कंटिनेंट था जो गोंडवाना लैंड का पार्ट नहीं था? फोर ऑप्शंस है, North America, Africa, Australia, Asia. हमारा आंसर रहेगा नॉर्थ अमेरिका। हालांकि एशिया भी गोंडवाना लैंड का कंप्लीटली पार्ट नहीं था, इसका ज़्यादातर जो पार्ट था वो अंगारा लैंड में आता था, लेकिन क्योंकि कंप्लीटली नॉर्थ अमेरिका था, उसका कोई भी पार्ट गोंडवाना लैंड में नहीं आता था, तो हमारा आंसर रहेगा नॉर्थ अमेरिका। अब यहाँ पे एक क्वेश्चन और समझना है कि ये गोंडवाना लैंड कहाँ से आ गया। तो अगर हम बात करें, in the beginning there was one super continent only, यानी कि अर्थ पर केवल एक ही कंटिनेंट था जिसे सुपर कंटिनेंट कहा जाता था और उसको कहा जाता था Pangaea. And there was one only one ocean, और चारों तरफ जो पानी था एक ही ओशन था, सुपर ओशन था जो पेंथालसा था। जो पेंजिया था, सुपर कंटिनेंट था, वो टू पार्ट्स में डिवाइडेड था। नॉर्दर्न जो पार्ट था वो अंगारा लैंड था और साउदर्न पार्ट को गोंडवाना लैंड कहा जाता था। यहाँ पे इसी गोंडवाना लैंड की बात की जा रही है कि गोंडवाना लैंड में कौन से कंटिनेंट थे और कौन से नहीं थे। सो नॉर्दर्न जो नॉर्थ अमेरिका है, it was not the part of Gondwana land क्योंकि ये अंगारा लैंड में आता था। Now let's move to the next question, जो थर्ड हमारा क्वेश्चन रहेगा। थर्ड क्वेश्चन है the river dash is the longest river of Indian desert. हमें बताना है इंडियन डेजर्ट की लॉन्गेस्ट रिवर कौन सी है, तो वह है Luni river. Okay, Luni river की टोटल जो लेंथ है वो 495 किलोमीटर है। And this one is a seasonal river. Seasonal river मतलब मौसमी नदी है, बारिश के दिनों में इसमें पानी आ जाता है, बाकी दिनों में ये सूख जाती है।
Now let's move to the fourth question. Fourth question है स्टेट वेदर ट्रू और फॉल्स, हमें बताना कि ये सही है या नहीं। यहाँ पे स्टेटमेंट दी गई है Kavaratti is the administrative headquarters of Lakshadweep. Kavaratti है वो लक्षद्वीप आइलैंड का एडमिनिस्ट्रेटिव हेडक्वार्टर है, जिसको हम कैपिटल भी कह सकते हैं। इट इज ट्रू, तो हमारा आंसर रहेगा ट्रू, क्योंकि Kavaratti is the capital of Lakshadweep. Okay, now let's move to the fifth question. जो फिफ्थ हमारा क्वेश्चन दिया गया है, व्हाट इज नॉर्दर्न सरकार। नॉर्दर्न सरकार क्या है? हिंदी में इसको बोलते हैं उत्तरी सरकार। तो जैसे कि कोस्टल प्लेन की बात करें, कोस्टल प्लेन हम साउथ इंडिया में देखें तो साउथ इंडिया में ईस्टर्न कोस्टल प्लेन है, उसको टू पार्ट्स में डिवाइड कर सकते हैं। इसका जो नॉर्दर्न पार्ट है उसको बोलते हैं नॉर्दर्न सरकार, और साउदर्न पार्ट है वो होता है कोरोमंडल के नाम से हम उसको जानते हैं। ओके, सो नॉर्दर्न सरकार क्या है? Northern Circar is the northern part of eastern coastal plain. Okay, the northern part of the eastern coastal plain is known as the northern Circar, यानी कि नॉर्दर्न जो पार्ट है ईस्टर्न कोस्टल प्लेन का उसको नॉर्दर्न सरकार कहते हैं। Now let's move to the sixth question. जो सिक्स्थ क्वेश्चन हमें दिया गया, सिक्स्थ क्वेश्चन है distinguish between tributary and the distributaries. Tributary और डिस्ट्रीब्यूटरीज है, इनमें डिफरेंस बताना है। काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये आपके वन मार्क्स के लिए। ट्रिब्यूटरी क्या होती है? जैसे हम काफी बार डिस्कस करते हैं tributary rivers, tributary rivers, okay, तो ये होती क्या है? A tributary is a river that joins another rivers instead of falling into an ocean और लेक। यानी कि ट्रिब्यूटरी एक वो नदी होती है जो किसी ओशन या लेक में नहीं गिरती, बल्कि किसी दूसरी रिवर को ज्वाइन कर लेती है। जैसे यमुना है, तो यमुना का है, Yamuna is the tributary river of Ganga. क्यों है? क्योंकि ये गंगा नदी में गिरती है। सेम सिंधु नदी की जो ट्रिब्यूटरी रिवर्स है इंडस रिवर की, वो कौन सी है? सतलुज, व्यास, रावी, चेनाब, झेलम, क्योंकि ये उसमें गिरती है। ओके, तो ट्रिब्यूटरी रिवर्स क्या है? क्या है? Tributary river is a river that joins another river instead of falling into an ocean और लेक, यानी किसी सागर या फिर किसी झील यानी लेक में गिरने की बजाय वो दूसरी रिवर को ज्वाइन करती है, तो उसको हम बोलते हैं tributary rivers. Now let's discuss about the distributaries. अब ये डिस्ट्रीब्यूटरीज क्या होती है? Due to the gentle slope in the lower course of the river, the velocity and the power of the river decreases, and due to the deposition of silt is in the river route. Okay, and the river gets divided into the many parts. यानी कि जो लोअर पार्ट है, जैसे रिवर निकली, ओके, वो अपर जो पार्ट है, उसके बाद मिडल पार्ट, लोअर पार्ट होता है जब वो सागर में, किसी ओशियंस में, बे में गिरने वाली होती है, तो वहां पर क्या होता है कि जो जेंटल स्लोप, जेंटल स्लोप का मतलब है ढाल है वो कम हो जाता है। ओके, ढाल क्या हो गया? कम हो गया। तो ढाल कम होने के कारण जो रिवर है वो रिवर अपनी जो शक्ति है वो खो देती है, पावर कम हो जाती है। तो जो गाद है, सिल्ट है वो बीच में ही जमा होने लगती है, जिसके कारण रिवर वो कई पार्ट में डिवाइड हो जाती है। ओके, इस टाइप से कई पार्ट में डिवाइड हो जाती है, तो इन पार्ट्स को बोलते हैं हम डिस्ट्रीब्यूटरीज। ओके, ये जो कई पार्ट्स में डिवाइड हो गई, क्लियर, तो इसको बोलेंगे हम डिस्ट्रीब्यूटरीज। क्यों होता है ऐसा? Because due to the gentle slope, यानी कि ढाल है वो कम हो गया, in the lower course of the river velocity and the power of the river decrease, यानी कि स्पीड और पावर दोनों कम हो गई, तो जो डिपोजिशनल वर्क है वो रिवर कोर्स में ही हो जाता है, वहीं रूट में हो जाता है, और river divides itself into many parts, कई पार्ट्स में डिवाइड कर लेती है और इनको हम बोलते हैं distributaries. Now let's move to the next question. Seventh हमारा क्वेश्चन रहेगा। सेवंथ क्वेश्चन दिया गया, write a short note on central highlands. जो सेंट्रल हाईलैंड्स है उसके ऊपर नोट लिखना। पहले तो हमें पता होना चाहिए कि सेंट्रल हाईलैंड है क्या। हमारा जो साउदर्न पार्ट है वहाँ पर हमारा एक फिजिकल डिवीजन है, फिजिकल लैंड फॉर्म है, that is peninsula plateau. Okay, यहाँ पर जो नर्मदा रिवर है it divides this one into two parts. जो नर्मदा रिवर है इसको टू पार्ट्स में डिवाइड करती है। जो नॉर्दर्न पार्ट है that is known as the central highlands, और जो साउदर्न पार्ट है that is known as the Deccan plateau. तो यहाँ पे इस नॉर्दर्न पार्ट की बात की जा रही है, तो ये तो क्लियर हो गया ना ये क्या है क्या। तो सेंट्रल हाईलैंड्स क्या है, northern part of the peninsula plateau. तो इसके बारे में हमें कुछ लिखना है। First, the northern part of the peninsula plateau is called the middle highlands और the central highlands. Okay, this part is situated to the north of the Narmada river, यानी ये नर्मदा रिवर है उसके नॉर्थ में आता है। It is wider on the west and narrow on the east, यानी कि वेस्टर्न पार्ट में ये थोड़ा चौड़ा अधिक है और ईस्टर्न पार्ट में ये नेरो, नेरो यानी कि संकरा है। This part is made of hard igneous and sedimentary rock से बना हुआ है ये, यानी कि हार्ड इग्नियस और सेडिमेंट्री रॉक से ये बना हुआ है। तो ये रहेगा हमारा central highlands. Exam point of view से देखें तो ये क्वेश्चन बिल्कुल भी इंपॉर्टेंट नहीं है। Now let's move to the eighth question. ये क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट रहने वाला है। Describe the northern plains of India. Northern plains of India, उसके बारे में हमें कुछ लिखना है, डिस्क्राइब करना है इसको। The northern plains of India lie in the south of the Himalaya, यानी कि नॉर्दर्न प्लेन कहाँ है, हिमालय के साउथ में, ओके, और north of the peninsula plateau उसके नॉर्थ में है। This plain has been formed by the depositional work of Indus, Ganga and Brahmaputra rivers and their tributaries. यानी ये किसने बनाया है, by the Indus, Ganga, Brahmaputra and their tributary, यानी कि इनके जो डिपोजिशनल वर्क है उससे ये मैदान बना है। This plain is also called the Indus, Ganga and Brahmaputra plain, क्योंकि ये इन्हीं रिवर्स के द्वारा फॉर्म किया गया तो इसको हम इंडस, गंगा, ब्रह्मपुत्र का प्लेन भी कह सकते हैं। This plain is highly fertile plain made of alluvial soil. ये एलुअल सॉइल से बना और काफ़ी ज़्यादा फर्टाइल है ये plain. And due to the availability of the suitable Climate, fertile soil, adequate water supply, यानी यहाँ पे क्या है, फर्टाइल सॉइल है, एडिकेट वाटर अवेलेबिलिटी है, काफ़ी सारी रिवर्स बहती है और फेवरेबल क्लाइमेट है। दिस इज डेंसली पॉपुलेटेड, इसलिए यहाँ पर जनसंख्या वो काफ़ी ज़्यादा है क्योंकि एग्रीकल्चर भी डेवलप्ड है यहाँ। This plain can be divided to the three parts. इस प्लेन को हम थ्री पार्ट्स में डिवाइड कर सकते हैं। द इंडस प्लेन, इसका जो मेन पार्ट है वो कहाँ है, पाकिस्तान में और पंजाब में। Then the Gangetic plain, Ganga का मैदान है जो हरियाणा, यूपी, बिहार और वेस्ट बंगाल है, वो गैंगटिक प्लेन का हिस्सा है। और तीसरा जो पार्ट है इसका है वो Brahmaputra plain, that mainly lies in Bangladesh and in Assam. यहाँ पे ब्रह्मपुत्र का प्लेन आ जाता है। Now let's move to the next question. Next हमारा क्वेश्चन है, नाइन्थ क्वेश्चन है, physiographic divisions of India are complementary to each other. जो फिजियोग्राफिक डिविजन्स है वो एक दूसरे के कॉम्प्लीमेंट्री है, यानी कि एक साथ, हालांकि ये डिफरेंट है बट स्टिल दे को एग्जिस्ट, एक साथ हैं, एंड दे आर गिविंग और enriching the in our country natural resources, यानी कि ये अलग अलग होते हुए भी हमारे देश के जो नेचुरल रिसोर्सेज है उसमें इनका अलग एक रोल रहता है, यानी किसी न किसी तरीके से ये जो पार्ट है वो डिफरेंट नेचुरल रिसोर्सेज में रिच है और ये सब किस लिए, हमारे देश के लिए काफ़ी बेनिफिशियल है। तो हमारा ये क्वेश्चन है, पहले क्वेश्चन को समझ लीजिए। यहाँ पे क्वेश्चन ये कह रहा है कि physiographic divisions of India are complementary to each other, यानी ये दोनों अलग होते हुए जो फिजियोग्राफिक डिवीजन है कितने, सिक्स, अलग होते हुए भी हमारे देश के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है और ये हमारे देश के जो नेचुरल रिसोर्सेज है उसमें इनका अपना एक योगदान होता है। ओके, तो हमें एग्जाम्पल देके बताना है कि कैसे ये जो फिजियोग्राफिक डिवीजन्स है वो हमारे कंट्री के रिसोर्सेज में अपना एक रोल प्ले करते हैं, कैसे या किन में रिच है। तो हमें फाइव एग्जाम्पल लेने, तो एक एक करके हम इन्हीं फिजियोग्राफिक डिवीजन से उनकी बात करेंगे। ओके, सबसे पहले हम नॉर्दर्न पार्ट की बात करें तो नॉर्दर्न पार्ट में है Himalayan region. Okay, in the north of India is the Himalayan region and perennial rivers originate from here. सबसे इंपॉर्टेंट जो रोल है हिमालयन रीजन का कि यहाँ से पेरेनियल रिवर्स निकलती है। पेरेनियल रिवर्स होती है जिनमें through out the year water रहता है, पूरे वर्ष भर पानी रहता है ना इनमें। This region is also rich in flora and fauna, साथ ही साथ ये फ्लोरा एंड फोना में भी काफ़ी रिच है रिसोर्सेज, यानी कि ये हमें थ्री टाइप्स के रिसोर्सेज दे रहा है। पेरेनियल रिवर्स यहाँ से निकल रही है, साथ ही साथ फ्लोरा और फोना में भी ये काफ़ी रिच है। ऐसे ही हम बात करें, the vast plain of northern India is formed by the Himalayan rivers. इसी के साउथ में, हिमालय के साउथ में है northern plain of India and it is formed by the Himalayan rivers. This plain is made of alluvial soil and highly suitable for agriculture. ये जो प्लेन है एलुवियल सॉइल से बना हुआ है और ये एग्रीकल्चर के हाईली सूटेबल है। तो यहाँ पर इसका अपना एक फीचर है। तो ये भी क्या करा है, हमारे जो रिसोर्सेज है, देश के रिसोर्सेज है, उसमें एक इंपॉर्टेंट कंट्रीब्यूशन इसका भी है।
थर्ड जो है पेनिनसुलर प्लेट्यू की बात करें, this part is rich in minerals and vegetation. ये मिनरल्स और वेजिटेशन में काफ़ी रिच है। It is also known as the store house of minerals भी इसको कहा जाता है। ओके, क्योंकि हमारे देश के 80 टू 85% मिनरल्स है वो हमें यहीं से मिलते हैं पेनिनसुलर प्लेट्यू से, यानी कि इनका भी हमारे कंट्री के रिसोर्सेज में कंट्रीब्यूशन है। अब हम फोर्थ पार्ट की बात करें, the Thar desert. There is a lack of rainfall, lack of vegetation. ये वेजिटेशन बिल्कुल नहीं होती यहाँ पे, ना बारिश होती है। Still it is called the museum of non metallic minerals का म्यूजियम कहा जाता है इसे। म्यूजियम मतलब जिसको हिंदी में कहेंगे अजायब घर कहा जाता है, क्योंकि हमारे देश के जितनी अधिक नॉन मेटलिक मिनरल्स यहाँ थार डेजर्ट में मिलते हैं उतने किसी और स्टेट में नहीं मिलते हैं। तो इसका भी कंट्रीब्यूशन है हमारे देश के रिसोर्सेज में। फिफ्थ हम एग्जाम्पल लेंगे द कोस्टल प्लेन का। The coastal plain is important for agriculture, fisheries and the ports. ये इंपॉर्टेंट है एग्रीकल्चर के लिए because fertile soil is there in both the coastal plains. इसके साथ साथ फिशरीज के लिए इंपॉर्टेंट है, मछली पालन भी खूब किया जाता है यहाँ पर, और पोर्ट्स के लिए हमारे कंट्रीज के जो पोर्ट है इस लॉन्ग कोस्ट लाइन के ऊपर वो यहीं पर है। तो हर जो पार्ट है हमारा फिजियोग्राफिक डिवीजन है उसका अपना एक कंट्रीब्यूशन है हमारे देश के रिसोर्सेज में। तो हमें यही सिर्फ एक्सप्लेन करना था। Now let's move to the next question. Tenth question है। टेंथ जो क्वेश्चन है वो सोर्स बेस्ड क्वेश्चन है। इस टाइप के क्वेश्चंस भी आपके एग्जाम का पार्ट रहने वाले हैं। इसमें फर्स्ट क्वेश्चन है, by which name the coastal part of Mumbai Goa is known. जैसे हम अगर वेस्टर्न पार्ट की बात करें हमारे देश के, तो वेस्टर्न पार्ट में कोस्टल प्लेन है। इस कोस्टल प्लेन के कई सारे हम नाम दे सकते हैं। जो गोवा तक का पार्ट है ये पूछा गया कि इसको क्या कहते हैं, जो मुंबई गोवा का पार्ट है यानी गुजरात से गोवा तक का पार्ट है, this part is known as the Konkan coast, इसको कोंकण कोस्ट बोलते हैं। And south of the Konkan coast यहाँ पे आ जाएगा मिडिल पार्ट जो है वेस्टर्न कोस्टल प्लेन का, उसको बोलते हैं कन्नड़ कोस्ट। और जो केरला में पार्ट है, जो साउदर्न मोस्ट पार्ट है, उसको बोलते हैं मालाबार कोस्ट। तो यहाँ पर पूछा गया कि जो गोवा और मुंबई में ईस्ट वेस्टर्न कोस्टल पार्ट है उसको क्या कहते हैं, तो उसको बोलते हैं Konkan coast. Okay, second part रहेगा टेंथ क्वेश्चन का। सेकंड पार्ट है write the names of two coastal plains of India. India के टू कोस्टल प्लेन्स है उनके नेम बताने। तो ये आप सभी ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं कि वेस्टर्न साइड में वेस्टर्न कोस्टल प्लेन है और ईस्टर्न साइड में ईस्टर्न कोस्टल प्लेन है। Okay, there are the two coastal plains of India, western coastal plain और eastern coastal plain. Okay, now let's move to the third part of tenth question. जो थर्ड पार्ट दिया गया, write the names of any two rivers which form deltas. हमें टू रिवर्स के नेम बताने जो डेल्टा बनाती है, वैसे एक्सक्लूडिंग ओनली टू रिवर्स यानी नर्मदा और तापी को छोड़ दें तो बाकी सभी रिवर्स है वो डेल्टा बनाती है। तो इसमें हम कोई भी दो नेम मेंशन कर सकते हैं साउथ इंडियन रिवर्स में से, तो वो है गोदावरी एंड कृष्णा। ओके, जरूर नहीं कि हम साउथ इंडियन रिवर्स के ही नेम मेंशन करें, कोई भी रिवर्स हो सकती है।
Ganga, Indus, Brahmaputra etcetera भाई। Now let's move to the fourth part of this question. जो फोर्थ पार्ट है, write any one economic benefit और advantage of coastal plains of India. हमें बताना है कोस्टल प्लेन का कोई एक इकोनॉमिक एडवांटेज क्या होता है। द सी साइड प्लेन्स यानी coastal plains are made up of fertile alluvial soil से बने हुए, which is highly suitable for agriculture, जो एग्रीकल्चर के लिए हाईली सूटेबल है। इसके साथ साथ ये फिशरीज के लिए या जो ओशनिक रूट से ट्रेड होता है उसके लिए पोर्ट फैसिलिटीज़ भी यही कोस्टल प्लेन प्रोवाइड करवाते हैं। तो ये थी हमारी आज की आसान लेकिन थोड़ी सी लेंथी वर्कशीट। आई होप आपके सारे डाउट्स है, सभी डाउट्स है वो क्लियर हो गए होंगे। आपको ये वीडियो अगर अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। आप मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो कर सकते हो जिसका लिंक आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है। साथ ही साथ आप हमारा टेलीग्राम का चैनल भी ज्वाइन कर सकते हो। अब आपको ये होगा कि टेलीग्राम का चैनल क्यों ज्वाइन करें, तो वहाँ पे दो एडवांटेज मिलेंगे। एक तो ये कि आप अपने डाउट्स ले सकते हो, यानी ईजिली आप वहाँ पर लिंक आपको अवेलेबल करवाया जाएगा जिससे आप मेरे से कांटेक्ट कर पाओगे। सेकंड ये होता है कि कई बार आपको नोटिफिकेशन नहीं मिलता, जैसे एक साथ मैं कई सारी वीडियोस अगर डाल देता हूँ, कोशिश होती है कि वेंसडे तक थ्री डेज़ में आपको पूरे वीक की वीडियोस दे दी जाए, तो सभी के नोटिफिकेशन नहीं मिलेंगे क्योंकि ट्वेंटी फोर आवर्स में आपको थ्री वीडियोस के ही नोटिफिकेशन मिल पाते हैं। तो वहाँ पर वो वीडियोस के लिंक पोस्ट कर दिए जाते हैं, तो आपको तुरंत ही वो लिंक अवेलेबल हो जाते हैं। आज के लिए बस इतना ही। Thank you, bye bye, have a nice day.